Welcome back दोस्तों। फाइनली आपकी रिक्वेस्ट पर Q and A video लेकर ही आ गया और हमारे चैनल पर यह पहला क्यू एंड ए वीडियो है। एक्चुअली इस वीडियो को मैं फेस कैम करना चाहता था, लेकिन मेरे पास सेटअप नहीं, उसी तरह टाइम भी नहीं, और आज भी इत्तेफाक से मैं इस वीडियो को बनाने के लिए बैठ ही गया। फेस कैम नहीं तो आवाज़ ही सही। आप मुझे मेरी आवाज़ से ही पहचानते हो ना। अगर आपका प्यार भरपूर मिलेगा तो एक दिन लाइव भी आऊंगा। शायद 2020 में मैंने एक बार लाइव किया था। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। पहले तो बहुत सारे लोगों ने एक सवाल तो कॉमन पूछा है और वो कॉमन सवालों के जवाब आपके स्क्रीन पर मौजूद है। नाम थोड़ा अजीब लगेगा आपको, लेकिन it's a local name. क्या कर सकते हैं, माँ बाप ने रख ही दिया। मेरी एज तीस के आसपास है। कुछ लोगों का आवाज से ही पता चल चुका होगा। और इसी तरह मैं आंध्र प्रदेश का रहने वाला हूँ, मतलब I am a South Indian. अब आंध्र प्रदेश में मैं कहाँ पे रहता हूँ वो भी मैंने लिख दिया है, आप पढ़ लो। इस नाम को देखकर कुछ लोग कटप्पा पढ़ते होंगे, नहीं भाई साहब वो कड़प्पा है। और इसी तरह एक और कॉमन सवाल ये है कि फैमिली में कौन कौन रहते हैं। मॉम डैड, मैं और मेरी सिस्टर। कुछ लोगों ने ये भी पूछा कि सिंगल या मैरिड, तो ये थोड़ा पर्सनल क्वेश्चन है, इसको हटा ही देते हैं। और कुछ लोगों ने पूछा कि गर्लफ्रेंड है क्या। गर्लफ्रेंड थी भाई साहब। खैर एक और कॉमन सवाल है कि फेस रिवील कब करोगे। फिलहाल तो मैंने फेस कैम नहीं किया, लेकिन आप मेरी फोटो स्क्रीन पर देख सकते हो। तो चलिए अब एक के बाद एक सवालों के जवाब देखते हैं। उसामा बिन लादेन भाई साहब पूछते हैं, what's your YouTube Gmail and password, you have to answer. भाई साहब मुझे खुद नहीं पता मेरे जीमेल का पासवर्ड क्या है। जब कभी भी भूल जाता हूँ फॉरगेट पासवर्ड करता हूँ, मतलब बहुत सारे अकाउंट्स को मेंटेन करता हूँ, पासवर्ड याद रखना थोड़ा मुश्किल का काम है, तो ऐसे मैं आपको कैसे बता सकता हूँ। ये भाई साहब पूछते हैं why do you exist. Simple जवाब है आपको एंटरटेन करने के लिए। सोरीफ भाई साहब पूछते हैं वाई टी अर्निंग, मतलब यूट्यूब की अर्निंग कितनी है। मैं एग्जैक्टली तो नहीं बता सकता, लेकिन आप अंदाजा लगा लो। जब मेरे एक लाख सब्सक्राइबर्स थे उस टाइम मेरी अर्निंग थी सेवेंटी थाउजेंड पर मंथ, और आज के टाइम पे इससे कुछ ज्यादा ही है। है। नेक्स्ट बलराम पनवार पूछने लगते हैं, भाई आपने योगी बाबू की तमिल फिल्म मंडेला को एक्सप्लेन नहीं किया, अब तक बहुत अच्छी मूवी है, प्लीज एक्सप्लेन मंडेला मूवी। हाँ बलराम जी, टाइम मिला तो जरूर करूंगा। वो क्या है ना, आजकल नई मूवीज बहुत आ रही है ना, तो उसी में टाइम चला जाता है। ये एम एस बी आई पो पूछने लगते हैं, your qualification, where do you live, you do any other work too except YouTuber. भाई मेरी क्वालिफिकेशन है बी एस सी कंप्यूटर साइंस। मैं कहाँ रहता हूँ मैंने बोल दिया ऑलरेडी। और यूट्यूब के अलावा मैं जॉब करता हूँ, मतलब एक स्कूल में कंप्यूटर ऑपरेटर और कंप्यूटर फैकल्टी हूँ। ऑलमोस्ट दस साल से वहीं पर काम कर रहा हूँ। नेक्स्ट के एम चांद पूछने लगते हैं, आपको कौन सी मूवी पसंद है, बॉलीवुड या साउथ, और क्यों? क्या आप मानते हैं कि बॉलीवुड ने कई बेहतरीन मूवीज बनाई है जिनको साउथ में रीमेक बनना है, और इस साल बॉलीवुड की मूवी फ्लॉप होने से लोग बॉलीवुड की उन बेहतरीन मूवीज को भूल गए हैं जिनका मुकाबला कोई भी इंडस्ट्री नहीं कर सकती? कौन कौन इस बात से सहमत है? के एम चांद भाई साहब, यहाँ पर बॉलीवुड या साउथ इंडस्ट्री की बात नहीं है। किसी भी इंडस्ट्री में मूवी अच्छी हो तो उस मूवी को सपोर्ट करना चाहिए। हाँ मैं मानता हूँ बॉलीवुड में भी बहुत ही अच्छी अच्छी मूवीज बनी है, लेकिन ढंग से सपोर्ट ना करने की वजह से वो ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुई। अब साउथ इंडस्ट्री के बारे में बात करें तो साउथ इंडस्ट्री अपना मार्केट बढ़ा रहे हैं। नेक्स्ट ओडिया वेरियस अपडेट भाई साहब पूछने लगते हैं who is your favourite Thor और Superman of course Thor Iron Man और बैटमैन आयरन मैन स्पाइडरमैन और फ्लैश स्पाइडरमैन शक्तिमान और क्रिश शक्तिमान डोरेमोन और Shinchan of course Doraemon Carry Minati और आशीष चंचलानी, दो में से कोई भी नहीं। हम तो राउंड टू हेल देखते हैं। नेक्स्ट ब्लू बुक क्रिएशंस पूछने लगते हैं हॉरर मूवीज एक्सप्लेन करो। आएंगे तो जरूर करेंगे, वैसे भी मेरा कंटेंट इंडियन है। नेक्स्ट जय भरद्वाज पूछने लगते हैं, सर आपको कितनी लैंग्वेजेस आती है? हाँ ये भी कॉमन सवाल पूछा जाता है मुझसे। भाई साहब मैं ना तीन लैंग्वेजेस को जानता हूँ, एक है हिंदी, दूसरी तेलुगु, तीसरी तमिल। बाकी लैंग्वेजेस इंग्लिश सबटाइटल में देखता हूँ। तेलुगु मुझे इसलिए आती है कि आंध्रा की स्टेट लैंग्वेज तेलुगु है। तमिल कैसे आती है ये मैं थोड़ी देर में बताऊंगा। नेक्स्ट रश्मि पूछने लगते हैं choose one, read people's mind और वन करोड़ रुपीस। मैं तो फर्स्ट ऑप्शन ही सेलेक्ट करूंगा क्योंकि ज्योतिष बोल के ब्लैकमेलिंग करके एक एक बंदे से एक एक करोड़ रुपए हासिल करूंगा। नेक्स्ट एस के जे गेमर पूछने लगते हैं, भाई तुम्हें एक वीडियो बनाने में कितना घंटे लगते हैं? हम्म, तकरीबन साढ़े चार या पाँच घंटे लग जाते हैं। नेक्स्ट रुद्रा नारायण नायक पूछने लगते हैं who is your favourite hero of south industry? वैसे तो मेरे फेवरेट कोई भी नहीं है, जिसका काम अच्छा लगता है वही मेरे फेवरेट है। नेक्स्ट पार्टनर शुभेंदु पूछने लगते हैं I am your big fan, thank you भाई, I want to meet you, do you also want to meet your subscribers? मौका मिलेगा तो जरूर जरूर जरूर। इतना सारा प्यार लुटा रहे हैं, एक बार तो मिलना जरूर बनता है। नेक्स्ट रोहन पूछ रहे हैं why do you choose to explain the thriller movies only? देखिए स्पेशली ऐसा कोई सिलेक्शन नहीं है मेरा, जो मूवी अच्छी लगती है वो मैं आपके सामने लाता हूँ, चाहे वो हॉरर हो या मर्डर मिस्ट्री हो या थ्रिलर हो या लव स्टोरी हो, आप मेरे चैनल पर देख सकते हो। नेक्स्ट रॉकी भाई पूछ रहे हैं कि आप जापानीज मूवी देखते हो? भाई पहले देखता था लेकिन अब नहीं। नेक्स्ट निवेदिता पूछ रहे हैं, सर आप प्लीज प्लीज चरित्र ओडिया मूवी और मन कस्तूरी एक्सप्लेन करो प्लीज। ओके मूवीज अच्छी लगी तो लाऊंगा जरूर, और वैसे भी ओडिया मूवीज मिलना थोड़ा मुश्किल है। नेक्स्ट मंथ तो मामा पूछ रहे हैं एस आर के और सलमान, एस आर के, मैगी और हलवा, हलवा, चिकन और मटन बोथ, बिरयानी और डोसा, बिरयानी, बॉलीवुड और Tollywood, of course Tollywood, love marriage और arrange marriage, love marriage. Next Jyoti Rekha Patnaik पूछ रहे हैं what is your pet name in your school, in which name everyone make laugh of you? School में मेरा ऐसा कोई पेट नेम नहीं था। एक्चुअली स्कूल डेज में मैं कोई शरारती बच्चा नहीं था। एक्चुअली टीचर्स को ही पता नहीं होता कि मैं स्कूल आया हूँ या नहीं, इतना साइलेंटली बैठा रहता। लेकिन कॉलेज जाने के बाद शरारतें बहुत बढ़ गई। हम तो कॉलेज छोड़कर क्रिकेट खेलने के लिए ग्राउंड भाग जाते थे। खैर नेक्स्ट क्रिस क्रॉस पूछ रहे हैं how to deal with negative comments and say something about your YouTube journey. Negative comments को मैं डिलीट मार ही देता हूँ। बहस करना समझाना बेकार का काम है और मेरे पास उतना टाइम भी नहीं। और यूट्यूब की जर्नी के बारे में अभी थोड़ी देर में बताऊंगा आपको। नेक्स्ट जोई पूछ रहे हैं मैं तो सब कुछ जानती हूँ बाय the way, फिर भी बांग्लादेश कब आओगे आप? Hi Juhi how are you actually last year Bangladesh आने का प्लान था, लेकिन वो फ्लॉप हो गया। मैं भी कभी प्लान करूँगा तो आपको इन्फॉर्म करूँगा। नेक्स्ट ये भाई साहब पूछ रहे हैं who is your favourite actress from Bollywood वैसे तो बहुत सारे हैं, जैसे माधुरी दीक्षित, ऐश्वर्या रॉय काजल, कृति श्रद्धा करीना, कियारा रानी मुखर्जी। इनमें से स्पेशली प्रीति जिंटा। हर्ष भाई साहब पूछ रहे कैसे हो आप? I am good आप कैसे हो? Do you remember me I am your oldest subscriber आप पुराने हो, इसीलिए आपके कमेंट्स का रिप्लाई करता हूँ। Thank you for your support Sandeep Banjare पूछ रहे हैं, रसोड़े में कौन था? एक्सप्लेन कोई भी हो, इससे हमको क्या लेना देना? और वैसे ये रसोड़ा क्या है? हमको तो खाने से मतलब है। नेक्स्ट अकरम अंसारी पूछ रहे हैं when you going to be explain Hollywood anthology movie Akram भाई साहब, आप ही एक लिस्ट दे दीजिए, मैं देख के एक्सप्लेन करूँगा। वैसे हॉलीवुड में एंथोलॉजी मूवीज़ बनी है क्या? ये भाई साहब पूछ रहे हैं, सिंगल हो क्या? और कौन से ऐप में एडिट करते हो? इसका भी जवाब थोड़ी देर में बताऊँगा। नेक्स्ट जय भरद्वाज सर आप बहुत प्यारे हो I like it thank you भाई thank you for your great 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 support next ये भाई साहब पूछ रहे हैं, ये नाम ऐसे क्यों आ रहे हैं? At the rate something something बोल के। कुछ समझ में नहीं आया, नाम नहीं आते क्या इसमें? खैर, आप क्या अकेले ही सब काम करते हो? जैसे कि वीडियो एडिटिंग से लेकर सब कुछ, क्योंकि मेरा रिक्वेस्ट है आपसे कि मूवी रिलीज़ के बाद ही एक्सप्लेनेशन वीडियो अपलोड कर सकते हो क्या? लव फ्रॉम अर्थ हाँ मैं आपको ये बता दूँ कि स्टार्टिंग से लेते हुए एंडिंग तक सब कुछ मैं अकेला ही करता हूँ। मेरे पास ना स्क्रिप्ट राइटर है, ना एडिटर है। मैं सुबह में स्कूल जाकर शाम में वापस अपने घर आकर यूट्यूब का काम देखता हूँ और मेरी यही कोशिश होती है कि जल्द से जल्द वीडियो बना दूँ। हालाँकि मैं बनाता भी हूँ, कुछ समय में लेट हो जाता है। नेक्स्ट ये भाई साहब पूछ रहे हैं, आपको कौन कौन सी लैंग्वेज आती है? Because आप ऐसी ऐसी मूवीज़ को एक्सप्लेन करते हो जो सिर्फ़ रीजनल लैंग्वेज में ही होती है। इसका जवाब मैंने दे दिया भाई। नेक्स्ट यस के झारखंड पूछ रहे हैं, भाई कभी कॉपीराइट का प्रॉब्लम नहीं आता क्या? आता है भाई साहब, हमेशा से आता है, लेकिन उससे बचने के लिए थोड़ा बहुत काट वाट भी करना पड़ता है। एक्चुअली कॉपीराइट स्ट्राइक्स में बहुत सारी फेक स्ट्राइक्स होते हैं। मूवीज़ वाले, प्रोडक्शन वाले तो नहीं देते। मेरी चार साल की यूट्यूब की जर्नी में मुझे सिर्फ़ दो बार ही जेन्युइन स्ट्राइक मिले। फेक तो ऑलमोस्ट छः सात मिल चुके हैं, लेकिन उनको हटाने का तरीका भी मुझे आता है। नेक्स्ट रेना खान पूछ रहे हैं, क्या यूट्यूब वीडियोस मेकिंग इजी है या बहुत टाइम देना पड़ता है? यूट्यूब वीडियोस बनाना इतना आसान नहीं है, मतलब सीख गए तो आसान है, और इसी तरह लिटरली बहुत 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 टाइम देना पड़ता है। घंटों की मेहनत के बाद ये एक वीडियो बनती है, और स्पेशली जब मेरे जैसा अकेला बंदा करे तो का ही पूछे। डी I S fact story पूछ रहे हैं, आपका एक फैक्ट्स चैनल है, उसमें आप वीडियो पोस्ट क्यों नहीं करते? और एक सवाल ये है कि जब आपके वन के सब्सक्राइबर्स हुए था सब्सक्राइबर्स हुए थे तो आपका रिएक्शंस कैसा था? उस चैनल पर वीडियो पोस्ट ना करने की वजह टाइम ही है, मतलब मेरे पास इतना टाइम नहीं।
और एक हज़ार सब्सक्राइबर्स पूरे होने पर मैं बहुत खुश हुआ था। मतलब दिल को यही तसल्ली मिली कि अब ज़िंदगी में कुछ नहीं चाहिए, लेकिन अब लग रहा है कि ज़िंदगी में और चाहिए। नेक्स्ट, काको ली रहा, ये नाम क्यों ऐसे आते हैं? खैर, what is your favourite movie? My all time favourite movie is Super Deluxe. उसके बाद कलर फोटो, उसके बाद दिया, जिसने कभी किसी को नहीं दिया। नेक्स्ट, मनप्रीत साहू पूछ रहे हैं, sir please explain the movie Neeli Ek Shakti horror movie please sir. Horror movie है तो ज़रूर देखना पड़ेगा, आप एक बार ईयर लिख दीजिए। नेक्स्ट, मस्त मूवी एक्सप्लेन पूछते हैं, भाई एक मूवी की स्टोरी लिखने के लिए कितना टाइम लगता है, उसे रिकॉर्ड और एडिट करने में कितना टाइम लगता है? भाई यहाँ पर मैं आपको यह बता दूं कि मैं कोई स्क्रिप्टिंग वगैरह नहीं लिखता और एक वीडियो बनाने में कितना टाइम लगता है मैंने ऑलरेडी बता दिया। कुछ देर में मैं आप लोगों को सारा प्रोसेस बताऊंगा कि एक्चुअली मैं काम कैसे करता हूँ। नेक्स्ट, प्रतिभा पूछ रहे हैं, does your family and friends members know about your YT channel? Actually मैं यूट्यूब करता हूँ ये किसी को नहीं पता। मेरी बहन और एक फ्रेंड को पता है, लेकिन वो दोनों भी मुझे सब्सक्राइब नहीं किया। नेक्स्ट, देवाशीष पूछ रहे हैं, भाई मैं उड़ीसा से हूँ और आपको दो साल से यूट्यूब पर फॉलो कर रहा हूँ, thank you very much. मेरा सवाल है कि आपकी फ्यूचर प्लान क्या है, मतलब आगे क्या आप यूट्यूब पर रहेंगे? एक्चुअली फ्यूचर प्लान्स करना मैंने छोड़ ही दिया। मैंने सोचा नहीं था कि मैं यूट्यूब करूँगा, लेकिन देखो यहाँ पर फंस के रह गया। जिंदगी जैसे बहाती है वैसे चले जाना ही बेहतर है। सोचा कुछ और होता है, करना कुछ और पड़ता है, लेकिन मेरा फ्यूचर प्लान है बिजनेस करना। देखते हैं नसीब कहाँ तक ले जाएगा। नेक्स्ट, कोहिनूर पूछते हैं, भाई मेरा सवाल ये है कि आपको मूवी एक्सप्लेन करने का आइडिया कहाँ से आया? हाँ बताऊंगा मैं थोड़ी देर में। नेक्स्ट, ये भाई साहब पूछ रहे हैं, why don't you explain Daman movie and आप ओडिया मूवी देखते हो या नहीं? दामन मूवी मैंने तो कब का देख लिया, लेकिन मुझे ना वो मूवी उतनी खास नहीं लगी। हालांकि वो मूवी सच्ची घटनाओं पर आधारित है, लेकिन जिसने वो काम किया उस गांव जाकर उसको तो सल्यूट है। अब स्पेशली मूवी के कॉन्सेप्ट के बारे में बात करें तो वो तो मुझे पुराना ही लगा। ऐसे काफी सारी मूवीज मैं देख चुका हूँ। खैर नेक्स्ट, प्रत्यूष पांडे, भैया भैया मूवी को एक्सप्लेन करने के लिए स्क्रिप्ट कैसे बनाते हो, मीन्स कि आप स्टोरी कैसे लिखते हो किसी मूवी की? मैंने जवाब दे दिया, मैं स्क्रिप्टिंग वगैरह नहीं लिखता, डायरेक्ट माइक के सामने बैठो और बकते रहो। नेक्स्ट भाई साहब पूछते हैं, is story explain equivalent to leaking pirating movies? ये सवाल पहले मुझ पर नहीं लगता भाई, अगर होता तो बड़े बड़े मूवीज मैं पहले एक्सप्लेन करता, जैसे triple R, K G F two, Karthikeya two. आपने देखा होगा बड़े बड़े मूवीज को मैंने एक्सप्लेन नहीं किया, क्योंकि ऐसे मूवीज आप थिएटर में जाकर ही देखो तभी अच्छी लगती है। खैर नेक्स्ट, साई ज्योति पांडा पूछते हैं, मंथली इनकम मैंने बता दिया। नेक्स्ट, सुस्मिता घोष पूछते हैं, do you watch anime? If yes, अभी तक कौन कौन सी पसंद आई? टॉप थ्री। मैं एनिमे सिर्फ एक ही देखा, जो मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ और इतना टाइम नहीं है कि दोबारा एक और देखूं। बात यह है कि मुझे एनिमेशन मूवीज बहुत पसंद होती है। नेक्स्ट, तरन्नुम खातून, आपकी टॉप थ्री फेवरेट मूवीज शायद मैंने ये बता दिया। और आप हॉरर मूवीज ज़्यादा एक्सप्लेन क्यों नहीं करते? आएंगे तो ज़रूर करूँगा ना।
और मैं हॉलीवुड नहीं करता, सिर्फ इंडियन मूवीज ही करता हूँ। पहले करता था लेकिन पता नहीं क्यों धीरे धीरे आदत छूट गई। नेक्स्ट स्टोरी लाइफ पूछ रहे हैं, I like your voice and explain करने का तरीका भी काफ़ी पसंद है। Thank you thank you thank you very much. क्या आप एक मूवी का एक्सप्लेनेशन कर सकते हो? आप बताइए तो सही। नेक्स्ट शेख कांतिक पूछते हैं, how do you understand other languages movies, by the way love from Bangladesh. इसका जवाब भी मैंने दे दिया। नेक्स्ट मार्वेल फैंस का बाप पूछते हैं, विच सॉफ्टवेयर और mic you use for voice over. Mic तो मैं सिर्फ हज़ार रुपये वाला ही यूज़ करता हूँ, बोया माइक। उसी तरह ऑडियो एडिटिंग के लिए ऑडेसिटी यूज़ करता हूँ, वीडियो एडिटिंग के लिए आफ्टर इफेक्ट्स, रिकॉर्डिंग तो फ़ोन में ही करता हूँ। नेक्स्ट रेजिना पूछते हैं, एक मूवी जिसका ट्विस्ट बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड था और आप शॉक होकर रह गए। वैसे तो बहुत सारे मूवीज है, जैसे तमिल वाली सीरीज सुडल, उसके बाद वदांदी, नेक्स्ट वलिंगु, तेलुगु में मावूरी पुलिमेरा, और एक और तमिल मूवी है ना जिसमें लड़की लड़का बनती है, मूवी का नाम याद नहीं आ रहा। उस मूवी की हीरोइन है ऐश्वर्या राजेश। नेक्स्ट ये भाई साहब पूछते हैं, what is your favourite Bengali movie. दो मेरे फेवरेट बंगाली मूवीज है, एक है परिणीता, दूसरा है विंसीदा। नेक्स्ट कुमार राज सिंह पूछते हैं, भाई मेरा सवाल ये है कि आपको मूवीज एक्सप्लेन करने का आइडिया कैसे आया और आपकी चैनल की जर्नी कैसी रही, और आप अपना फेस रिवील ज़रूर करना। थोड़ी देर में बताता हूँ आपको। नेक्स्ट कॉमिक्स ड्यूट्स पूछते हैं, what is your favourite genre movie. Specially mystery thriller movies बहुत पसंद है। दूसरे नंबर पर आते हैं लव स्टोरी, तीसरे नंबर पर आते हैं हॉरर मूवीज। नेक्स्ट ये भाई साहब पूछते हैं, क्या आप दूसरे चैनल को प्रमोट करते हो? Well we love your voice, love from Pune. Thank you very much. मैं दूसरे चैनल को प्रमोट नहीं करता, बहुत पहले किया था, अब सोच रहा हूँ कि क्यों किया। नेक्स्ट सवाल है, sir my question is when was the last time you cried and why? Which fictional character you relate the most? Are you single और dating to someone who is special? Last time मैं जब रोया था तब मेरी एक्स छोड़ के चली गई थी। और फिक्शनल कैरेक्टर के बारे में बात करें तो ऐसा कुछ भी सोचा नहीं मैंने। नेक्स्ट दोबारा सुस्मिता घोष पूछते हैं, फेस कैम का प्लान है क्या फ्यूचर में bro? Also love your videos, daily routine है मेरा। अगर आप लोग ढेर सारा प्यार लुटाएंगे तो मैं लाइव जरूर आऊंगा। नेक्स्ट खुशी कुमारी पूछते हैं, what do you do when you feel exhausted और डिस्कनेक्टेड? जब से यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया कभी ऐसा फील नहीं हुआ, हमेशा मोटिवेशन में ही रहता हूँ कि नेक्स्ट क्या करें, तो इस बिजी लाइफ में ये सब नहीं होता मेरे साथ। नेक्स्ट अनी फोर एट एट नाइन पूछते हैं, which software do you use for editing? After Effects. Next Sandeep पूछते हैं, how was your journey from Kolkata to Visakhapatnam through Bhubaneswar? बहुत ही घटिया रहा भाई सच में। एक्चुअली मैं घर जाने की बहुत ही जल्दी में था, सॉरी आपसे नहीं मिल पाया। ऊपर से बस सुबह सवेरे थी। कोलकाता जाने के बाद सोचा कुछ और था और हुआ कुछ और। नेक्स्ट यूजर एस क्यू पूछते हैं, when was the first time you realise that explanation movies gives you solace? इसका भी थोड़ी देर में जवाब दूंगा। नेक्स्ट प्रतिभा पूछते हैं, why your choice of movies and series is so amazing? बस आप लोगों को एंटरटेन करने के लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट देना ही मेरा एम है, स्पेशली उन मूवीज में जिसमें सोशल मैसेज हो। अंशुमन दास पूछते हैं, your voice is so good. मुझे नहीं लगता।
By the way thank you very much. If you get a chance to be a dubbing voice over artist in any movie will you take the offer? फ़िलहाल तो मैं इसी की तलाश में हूँ भाई साहब, देखते हैं क्या होगा क्या नहीं। खैर यहाँ तक सारे सवाल ख़त्म हुए, चलो अब यूट्यूब जर्नी के बारे में बात करते हैं। बात यह है कि मैं एक्चुअली एक थ्री डी एनिमेटर था। एनिमेशन फील्ड में मैंने फैकल्टी की जॉब की, फ्रीलांसर जॉब की और एक दो शॉर्ट फिल्म्स में काम भी किया। तो इसी दरमियान में एक गेमिंग कंपनी में चांस मिला। मतलब कंपनी का ओनर हमारे शहर का ही रहने वाला था, लेकिन उसकी कंपनी चेन्नई में थी। तो पहले तो वो बंदा मेरा वर्क देखकर मुझे अप्रोच किया। तीन महीनों तक एज ए फ्रीलांसर की तरह उसके पास काम किया। उसके बाद उसने कहा कि चेन्नई में मेरी कंपनी है, तुमको वहाँ पर एज ए आर्टिस्ट की तरह आना होगा। तो मैंने भी सोच लिया चलो भाई एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली, एक नया फील्ड देखने को मिलेगा। और एक्चुअली हमारे शहर से चेन्नई सिर्फ छः घंटे की जर्नी है। रात में एक बजे ट्रेन है, सुबह छः बजे चेन्नई। तो चेन्नई में जाकर मैं वहाँ पर एज ए आर्टिस्ट की तरह काम करता रहा। उस वक्त मुझे प्रोग्रामिंग क्या थी बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। और बड़े बड़े सिटीज़ में हर सैटरडे संडे हॉलीडे होती है। एवरी सैटरडे संडे मैं वापस अपने घर आ जाया करता था। मतलब फ्राइडे नाइट ट्रेन चढ़ी, सैटरडे अर्ली मॉर्निंग मेरे घर में, Saturday full day Sunday full day मेरे घर में बिताता। उसके बाद संडे नाइट ट्रेन चढ़ता। इस तरह से ऑलमोस्ट एक साल के ऊपर ही मैंने चेन्नई में जॉब की, इसीलिए मुझे तमिल आती है, समझ आती है। और इसी डेढ़ साल में मैंने धीरे धीरे प्रोग्रामिंग सीखा, गेम डेवलपमेंट सीखा। शायद 2016 या 15 में आपको याद है ना, चेन्नई में बहुत बड़ा फ्लड आया था। उस वक्त मैं वहां पर ही था। बहुत ही मुश्किल से मैंने अपने घर आया। हालांकि जर्नी छः घंटे की थी, लेकिन भाई साहब उस टाइम मैंने 12 घंटे की जर्नी की। खैर घर आने के बाद मैंने उस जॉब को टाटा बाय बाय बोल दिया। और पहले से ही मैं एक स्कूल में जॉब करता था। मैंने कहा था ना कंप्यूटर ऑपरेटर और कंप्यूटर फैकल्टी, तो दोबारा उसी स्कूल में ज्वाइन हो गया। उसी के साथ साथ मैं गेम डेवलपमेंट करने लगा। फाइनली चार पांच गेम फेल होने के बाद एक गेम बहुत ही ज़बरदस्त हिट हुआ और अभी तक वो गेम मुझे पाँच साल से कमा के दे रहा है। उस एप्लीकेशन से ही मुझे मंथली इनकम होती है तकरीबन दस से बीस हज़ार तक। उसके बाद मैंने सोचा कि चलो अब यूट्यूब पर हाथ डालें। पहले तो मेरे दिमाग में फैक्स चैनल था, लेकिन पता नहीं कैसे सडनली वो आइडिया मेरे दिमाग से हट गया। मैंने Story Explain का चैनल ओपन किया। अगर आप मेरी बहुत पुरानी वीडियोस देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि मैं पहले मूवीज़ का एक्सप्लेनेशन नहीं किया करता था, बस ऐसे ही क्राइम स्टोरीज बोला करता था इन ये एनिमेशन वे। उस वक्त मुझे नहीं पता था कि मूवीज़ को भी एक्सप्लेन किया जा सकता था। मतलब उस वक्त मैं हिंदी चैनल्स को नहीं देखा, सिर्फ इंग्लिश चैनल्स को ही देखा था। और उस वक्त मुझे मदर मूवी बहुत अच्छी लगी थी। और यहाँ पर मैं एक और बात बता दूं कि ये क्राइम स्टोरीज बनाते बनाते मैं गेम डेवलपमेंट भी करता रहा। खैर चैनल स्टार्ट करके ऑलमोस्ट दो महीने हो गए, व्यूज ही नहीं आ रहे, तो मैंने इस चैनल को बंद ही कर दिया। दूसरा चैनल ओपन किया, उसका नाम रखा था आज की न्यूज़, और उस चैनल पर मैं फेस कैम किया करता था, मतलब नए नए टेक्निकल न्यूज़ बोला करता था। लकीली पता नहीं कैसे उस चैनल पर व्यूज आने लगे थे धीरे धीरे, मतलब कभी पचास कभी सौ, और उस टाइम तो वही काफ़ी थे।
उसके बाद तीन महीनों बाद मैंने दोबारा Story Explain पर आकर देखा तो मैंने जो मूवी एक्सप्लेन की थी ना, मदर, उस पर इसकी जात का एक हज़ार व्यूज़ आ गए थे। तो भाई मैं तो बहुत खुश हो गया। तो एक और ट्राई मारने के लिए एक और मूवी को एक्सप्लेन किया, वो भी हॉलीवुड ही थी। तो बैम दो दिनों में उस पर भी व्यूज़ आ गए। तो वहाँ से मूवी एक्सप्लेनेशन और क्राइम स्टोरीज बोलने लगा। लेकिन मैंने देखा कि क्राइम स्टोरीज पर उतने व्यूज़ नहीं आ रहे। और उसी तरह उस वक्त इस चैनल का नाम Story Explain नहीं था, स्ट्रेंज स्टोरीज था। ये नाम रखने की भी एक वजह थी। मैं स्ट्रेंजर थिंग्स सीरीज़ का फ़ैन था, इसीलिए मैंने वो नाम रख दिया। बाद में वक्त के साथ मैंने इसको Story Explain नाम चेंज कर दिया। सो इस तरह से धीरे धीरे मैं हॉलीवुड मूवीज़ को एक्सप्लेन करते गया, हल्के से व्यूज़ आने लगे। उसके बाद जब मेरे पाँच हज़ार सब्सक्राइबर्स हो गए, तब मैं उन सब्सक्राइबर्स को कहा कि मुझे तेलुगु लैंग्वेज भी आती है, क्या मैं आपको तेलुगु मूवीज़ भी एक्सप्लेन करूँ? तो किसी ने भी जवाब नहीं दिया। तो मैं दोबारा हॉलीवुड और कोरियन मूवीज़ को एक्सप्लेन करना कंटिन्यू किया। लेकिन फाइनली एक मूवी मुझे बहुत पसंद आई, सुपर डिलक्स। तो जब मैंने उस मूवी का एक्सप्लेन किया तो वहाँ से चैनल का रेंज ही बदल गया। तब से लेते हुए आज तक मैं काफ़ी सारी मूवीज़ करने लगा, स्पेशली इंडियंस। और आप लोगों को अच्छा अच्छा कंटेंट देने के चक्कर में मेरा गेम डेवलपमेंट का काम पीछे रह गया। मतलब उसमें प्रोग्रामिंग वगैरह लिखना होता है ना, तो मेरे पास उतना टाइम नहीं था, इसलिए मैंने गेम डेवलपमेंट और एनिमेशन को छोड़ दिया। छोड़ा नहीं, वो ऑटोमेटिकली छूट गई। सुबह में मैं स्कूल जाता हूँ जॉब के लिए, और जिस जगह पर मैं जॉब करता हूँ वहाँ पर मेरे लिए कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। मैं जब जी चाहे तब जाता हूँ, जब जी चाहे तब आता हूँ। मैं सिर्फ सुबह में ही जाता हूँ और मेरी सुबह ग्यारह बजे होती है इसकी जात का। दोपहर डेढ़ बजे आता हूँ, खाना खाकर सो जाता हूँ। शाम दोबारा साढ़े चार बजे उठकर यूट्यूब के काम में लग जाता हूँ, घर के काम में मैं लग जाता हूँ। रात के एक बजे तक काम वगैरह करके दोबारा सो जाता हूँ। सो एक तरफ जॉब और दूसरी तरफ यूट्यूब मेंटेन करना थोड़ा मुश्किल का काम है, मतलब मुझे इतना टाइम नहीं मिलता। जो एक्सप्लेन करने वाली मूवीज और सीरीज होती है वही मैं देख पाता हूँ, वो भी बहुत ही मुश्किल से। लेकिन इसके बावजूद भी मैं आपके लिए फटाफट से काम करके आपके सामने वीडियो लेकर आता हूँ। चलिए अब बताता हूँ कि मेरा काम करने का तरीका क्या है। तो पहले तो भाई साहब मैं मूवी देखता हूँ, मूवी देखने के बाद स्क्रीनशॉट लेता हूँ और स्क्रीनशॉट लेते समय ही मैं मूवी को याद कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर कोई स्क्रिप्टिंग वगैरह नहीं लिखता। रिकॉर्डिंग के समय इमेजेस देखकर स्टोरी बोलते रहता हूँ। और इसका दूसरा प्रोसेस भी है, जब कोई नई मूवी आती है तो एक ही बार उस मूवी को देखते हुए उसी समय स्क्रीनशॉट लेने लगता हूँ। उसके बाद recording, audio editing, video editing, video ready, बस ऐसे ही चलते रहता है मेरा काम। और ये सारे काम मैं सिंगल ही करता हूँ। तो इस तरह से मुझे तीन इनकम सोर्स है। एक है मेरी जॉब, दूसरा है यूट्यूब, तीसरा है वो गेमिंग। मैंने दूसरे चैनल्स भी स्टार्ट किया था जैसे ज्ञान्स और मूवी फ्लिक्स, लेकिन टाइम ही नहीं मिल रहा। खैर उसके बाद कुछ लोगों ने ये भी सवाल पूछा कि यूट्यूब पर इतने सारे सब्सक्राइबर्स है, इंस्टाग्राम में इतने कम क्यों? बात यह है कि इंस्टाग्राम अकाउंट मैंने बाद में ओपन किया, ऑलमोस्ट दो साल के बाद। अकाउंट ओपन करने के बाद भी मैंने वीडियो में मेंशन नहीं किया। उसके बाद मैं धीरे धीरे मेंशन करने लगा। बाद में धीरे धीरे लोगों के मैसेजेस आने लगे और मुझे जो कोई भी मैसेज करता उन सारे लोगों से मैं बात करता ही हूँ। इसी में कुछ लोग बहुत अच्छे फ्रेंड्स भी बने।
बस यही है सिंपल लाइफ मेरी, नथिंग एक्स्ट्रॉर्डिनरी। अगर कोई सवाल रह गया तो कमेंट में बता देना, मैं वहाँ पर आपको जवाब दे दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक take care, bye bye, see you soon.